नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है अच्छे होंगे। और इस वीडियो में हम करेंगे अपना प्रश्नावली एक दशमलव तीन। इसमें करेंगे हम प्रश्न संख्या एक और दो को। ठीक है बच्चों, तो इसको हम करने वाले हैं। और अगर आपने इससे पहले वाले सभी एक दशमलव एक और एक दशमलव दो के वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो उसे आप देख सकते हैं यहाँ आई बटन पर क्लिक करके या फिर इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना इस वीडियो को। और एक बात और कि अगर आप हमारे नए मेहमान हैं, इस चैनल पर नए हैं तो लाल कलर का बटन ज़रूर दबाएँ और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें हम अपना करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न करने से पहले बच्चों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, कुछ बातें आपको समझना जरूरी है। जैसे कि इसमें शांत और अशांत ये दो शब्द हैं, इसका आपको समझना जरूरी है कि होते क्या हैं ये। देखिए शांत और अशांत आवृत्ति में ये दशमलव प्रसार के भाग होते हैं दो। तो देखिए इसमें शांत दशमलव प्रसार कौन से होते हैं, जैसे एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। जैसे चार से हमको भाग करना है इक्यावन में, तो भाग करेंगे तो कितना आएगा, चार एकम चार, एक और ये एक उतरेगा, चार दूना का आठ, तीन बचेगा, यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे तो दशमलव लगेगा, चार सते अट्ठाईस, यहाँ दो बचेगा, यहाँ जीरो बढ़ाएंगे, चार पंजे बीस। तो यहाँ पर देख रहे हैं आपकी यहाँ अंत में शेषफल जीरो आ गया, यानी कि ये हमारा आंसर हो गया। इसके बाद और संख्याएं नहीं आ पाएगी, तो इसलिए इस तरह के दशमलव प्रसार को हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार। ठीक है बच्चों, अब देखिए इसी का अशांत दशमलव प्रसार इसका बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, यानी कि जिन भी भाग देने पर भागफल अगर चलता जाए, यानी कि संख्या कभी रुके ही ना। जैसे कि भाग देते हैं हम तीन से दस में, तो तीन तिरेगा नौ आ जाता है, एक बच जाता है, जीरो बढ़ाएंगे यहाँ पर तो यहाँ दशमलव तीन तिया नौ, फिर एक, फिर जीरो बढ़ाएंगे तो तीन तिया नौ, फिर एक, फिर जीरो बढ़ाएंगे तो तीन तिया नौ। इस तरह से एक शेषफल बचता चला जाएगा और आपके भागफल में यहाँ पर तीन जुड़ता चला जाएगा, यानी कि ये कभी भी रुकेगा नहीं, अनंत तक ये चलता ही जाएगा। तो इस प्रकार के दशमलव प्रसार को हम क्या कहते हैं बच्चों, अशांत दशमलव प्रसार। ठीक है, तो इन दोनों का आपको ध्यान रखना है, इसी पे बेस है आपका पहला प्रश्न। तो चलिए हम करते हैं अपना पहला प्रश्न को। देखिएगा पहला प्रश्न में क्या है कि निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव के रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। तो चलिए बच्चों हम अपना करते हैं इसका पहला। तो देखिए पहले भाग में आपका क्या दिया हुआ है, छत्तीस बटे सौ।
इसका मतलब क्या है बच्चों कि हमें क्या करना है, सौ से छत्तीस में भाग करना है। तो देखिए अगर हम सौ से छत्तीस में भाग करते हैं तो आपका भागफल आ जाता है जीरो दशमलव तीन छः। ठीक है बच्चों, यानी कि यहाँ पर आने के बाद शेषफल जीरो आ जाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये कौन सा दशमलव प्रसार है, तो ये बच्चों शांत दशमलव प्रसार है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे दशमलव प्रसार। ठीक है, दशमलव प्रसार शांत है। अब इसी का हम करते हैं दूसरा भाग। तो दूसरे भाग में देखो बच्चों क्या है, एक बट्टा ग्यारह, यानी कि इसका मतलब क्या है कि एक में ग्यारह से भाग देना है। तो यदि हम एक में ग्यारह से भाग देते हैं, देखिए यहाँ पर करते हैं हम एक में यहाँ पर जीरो, फिर ग्यारह नौ निन्यानवे। इस तरह से आप देख रहे हैं कि इसमें क्या है, एक बचता ही जा रहा है शेषफल, यानी कि इसकी जो भागफल आएगा वो कितना आएगा, तो वो आएगा जीरो दशमलव जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ और इस तरह से अनंत तक। तो इस प्रकार के हम दशमलव प्रसार को क्या कहते हैं बच्चों, अशांत आवृत्ति। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ रहा है तो लाइक जरूर करें बच्चों। अब देखिए इसका तीसरा भाग, तीसरे भाग में क्या है बच्चों, चार सही एक बटे आठ। तो चार सही एक बटे आठ मिश्रित भिन्न में है, इसको पहले साधारण भिन्न में बदलेंगे तो चार आठ बत्तीस और एक तैंतीस, तो ये हो गया तैंतीस बटे आठ। अब आठ से तैंतीस में भाग करेंगे तो देखिए करते हैं हम अब इसको, तो बच्चों इसका आंसर कितना आ जाएगा, चार दशमलव एक दो पाँच, और इसके बाद शेषफल जीरो बच रहा है, तो इसलिए ये कौन सा दशमलव प्रसार होगा, ये होगा शांत दशमलव प्रसार। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारा तीसरा भाग। बढ़ते हैं अपने चौथे भाग की तरफ। तो देखिए चौथे भाग में क्या है, तीन बट्टे तेरह, यानी कि तेरह से तीन में भाग। तो इसको करते हैं तेरह से तीन में भाग, तो कितना आ जाएगा बच्चों, देखिए।
तो यहाँ पर देख रहे हैं बच्चों आपकी शेषफल फिर से तीन बच गया, यहाँ पर भी तीन था, फिर यहाँ पर तीन बच गया, यानी कि ये जो शेषफल है इसकी आवृत्ति दोबारा से यहाँ पर होने लगेगी। तो इसलिए इसका आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, जीरो दशमलव दो तीन जीरो सात छः नौ। इसके बाद फिर से ये बढ़ता जाएगा। तो इसको हम किस प्रकार से दिखाते हैं, ऊपर बार लगा देते हैं। इसका मतलब क्या है कि इन सभी संख्याओं की आवृत्ति दोबारा से यहाँ पर होगी। तो इसलिए ये कौन सा दशमलव प्रसार हुआ बच्चों, ये अशांत दशमलव प्रसार। तो ये हो गया हमारा चौथा भाग। अब करते हैं पांचवा भाग। देखिए बच्चों पांचवें भाग में क्या है, दो बट्टे ग्यारह। तो इसको ग्यारह से दो में भाग करना है। तो ग्यारह से अगर आप दो में भाग करेंगे तो आपका भागफल आ जाएगा जीरो दशमलव एक आठ एक आठ इस तरह से अनंत। या फिर इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, जीरो दशमलव एक आठ और ऊपर बार, ठीक है, इसका मतलब भी यही है। तो इसमें क्या है कि ये सभी संख्याएं एक आठ की पुनरावृत्ति हो रही है बार बार, तो इसलिए कौन सा दशमलव प्रसार होगा, अशांत आवृत्ति। ठीक है बच्चों, अब करते हैं अपना लास्ट इसका भाग छठा। छठे में देखिए बच्चों तीन सौ उनतीस बटे चार सौ है, यानी कि तीन सौ उनतीस में चार सौ से भाग करेंगे। इसको आसान बनाने के लिए आप इस तरह से कर सकते हैं, तीन सौ उनतीस बटे चार सौ को चार गुणा सौ लिख सकते हैं। तो आप चार से तीन सौ उनतीस में भाग दे दीजिए। तो चार से अगर आप तीन सौ उनतीस में भाग दे देंगे तो भागफल आ जाएगा बेरासी दशमलव दो पाँच और नीचे सौ है तो सौ लिख दिया। अब सौ से बेरासी दशमलव दो पाँच में आप भाग दे दोगे तो आपका भागफल आ जाएगा जीरो दशमलव आठ दो दो पाँच, जो कि ये किस प्रकार का दशमलव प्रसार है, तो ये है बच्चों शांत दशमलव प्रसार। आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा पहला प्रश्न। अब करते हैं हम अपना दूसरा प्रश्न। तो देखिए बच्चों प्रश्न संख्या दो में हमसे क्या कहा गया है कि आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात के ऊपर बार है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप बता सकते हैं कि दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात और छः बटा सात के दशमलव प्रसार क्या हैं? यदि हाँ तो कैसे? तो देखिए बच्चों इसका हल किस प्रकार से करेंगे हम। देखिए कि एक बटा सात का दशमलव प्रसार क्या है, जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात और इसके ऊपर बार, यानी कि इसकी आवृत्ति बार बार होती रहेगी। तो यानी कि ये किस प्रकार का दशमलव प्रसार है, अशांत आवृत्ति। तो अगर एक बटा सात का दशमलव प्रसार अशांत आवृत्ति है तो इसलिए इन सभी संख्याओं का भी दशमलव प्रसार क्या होगा, अशांत आवृत्ति होगा। तो इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो ये हमने लिख लिया। अब देखिए इसका अब हमसे इसमें पूछा है कि इनका दशमलव प्रसार क्या है। अब हम क्या करेंगे कि इन सभी का मान लिख लेंगे। तो देखिए दो बटा सात का लिखेंगे तो दो बटे सात को हम इस तरह से लिख सकते हैं, दो गुणा एक बटे सात, ठीक है। अब देखिए दो का दो लिख देंगे, एक बटे सात का मान कितना दिया हुआ है ये है, तो ये हम यहाँ पर लिख लेंगे, इसको गुणा कर देंगे जीरो दशमलव इससे एक चार दो आठ पाँच सात। तो इससे अगर हम इसको गुणा कर देते हैं तो ये कितना आ जाता है बच्चों, देखिए इसका इससे गुणा करेंगे दो का सात से दो सत्ते चौदह हासिल एक, दो पंजे दस और एक ग्यारह हासिल एक, दो अठे सोलह और एक सत्रह हासिल एक, दो दूना चार और एक पाँच, दो चौक आठ और दो एकम दो दशमलव जीरो, और ऊपर बार लगा है तो यहाँ बार लगा देंगे। तो ये हो गया हमारा दो बटा सात का मान। इसी तरह से हम बाकी सब का भी यहाँ पर लिख लेंगे। तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा पहला और दूसरा प्रश्न का हल। अगर समझ में आ गया है तो एक लाइक ज़रूर करना, और अगर आप नए चैनल पर नए हैं तो लाल कलर का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।